हेलो दोस्तों, मैं हूं गरिमा और स्वागत करती हूं आप सबका मेरे channel Garima's yummy food recipes पर। दोस्तों आज की रेसिपी होने वाली है बहुत ज्यादा खास, तो इसे पूरा देखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं साबूदाने की खिली खिली खिचड़ी, जिसे कि व्रत या उपवास में बनाकर खाया जाता है और खाने में इतनी टेस्टी लगती है। सबसे बड़ी बात, ये खिचड़ी जितनी खिली खिली दाने वाले बनती है उतनी ही ये परफेक्ट नजर आती है, साथ ही खाने में भी बहुत ज्यादा यमी होती है। अक्सर लोगों की प्रॉब्लम होती है कि sabudana उनसे चिपक जाता है, पूरी कढ़ाई में चिपका होता है, साथ ही दाने जो है बहुत ज्यादा चिपके हुए बनते हैं। आइए आज हम बनाते हैं बहुत ही ढेर सारे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ खिली खिली साबूदाने की खिचड़ी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर साबूदाने को भिगो दिया है। साबूदाने को भिगोने के लिए आप पहले उसे अच्छे से वॉश कर लें, उसके बाद से जितना sabudana है उतना ही पानी एकदम लेवल में आप इसे भिगाकर 2 घंटे के लिए छोड़ दें। 2 घंटे भिगाने के बाद मैं आपको दाने दिखा देती हूँ। दाने हमारे एकदम बढ़िया तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। 2 घंटे में ही sabudana बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाता है। इसे इस तरह से किसी स्पून से चलाएं, हल्के हाथों से इस साबूदाने के दाने जो है एकदम खिले खिले से रहें, ये टूटने ना पाए। ये देखिए कुछ इस तरीके से साबूदाने के दाने एकदम खिले खिले हैं। 2 घंटे में ही sabudana बहुत अच्छी तरह से फूल कर सेट हो जाता है। आप चाहें तो इसे हल्के से गर्म पानी में भिगो सकते हैं, उसे टाइम कम लगेगा, आधे घंटे में ही साबूदाने फूल जाते हैं। ध्यान रखें पानी ज्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। मैंने इसे नॉर्मल पानी में भिगोया है तो दाने एकदम खिले खिले हैं। अब चलिए हम साबूदाने की खिचड़ी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए आप तड़के में सबसे पहले घी या तेल जो भी आप व्रत में खाते हो वो आप ले सकते हैं। मैंने क्या किया है कि 4 हरी मिर्चों को बीच में से स्लिट कर लिया है। इसे हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। मिर्ची जो है फ्राई करेंगे सिर्फ 30 से 40 सेकंड के लिए। मिर्ची को हल्का सा क्रिस्प करके हम तेल से बाहर निकाल लेंगे। मिर्ची हमारी हल्की सी गोल्डन हो गई है, इसे हम तेल से छानकर बाहर निकाल देंगे। इस मिर्ची को हम साइड रख देंगे। तो चलिए इसे मैं छान देती हूँ। और अब इसके बाद से जो है जो हमारा बचा हुआ तेल है इसी में हम खिचड़ी का तड़का लगाएंगे। तड़के के लिए एक खाने वाला चम्मच भर के मैंने जीरा ले लिया है। अगर आप जीरा नहीं खाते व्रत में तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। जीरे के बाद हम डालेंगे यहाँ पर कटी हुई अदरक। कटी हुई अदरक हमारी 1 टेबल स्पून है। अदरक को हम सिम फ्लेम पर थोड़ा सा फ्राई करेंगे। यहाँ पर आप कटी हुई हरी मिर्चों का भी यूज कर सकते हैं, पर मैंने हरी मिर्चों को फ्राई कर लिया है तो यहाँ पर मुझे जरूरत नहीं है। अब जीरा और अदरक अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसके बाद से मैंने 2 कच्चे आलू लेकर उनको अच्छे से पील किया और इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट कर अच्छे से वॉश कर लिया। ध्यान रखें कि आलू में पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए और हम हाई फ्लेम पर अब आलू को अच्छे से फ्राई करने वाले हैं।
यहाँ पर दोस्तों आप कच्चे आलू का ही यूज करें, उबले हुए आलू का यूज करते ही कढ़ाई में चिपकने लगते हैं। अब इन हाई फ्लेम पर जो आलू हमारे फ्राई हो रहे हैं, इसे फ्राई होने में लगता है 4 से 5 मिनट। 4 से 5 मिनट में हमारे आलू बहुत बढ़िया से क्रिस्प हो जाते हैं, साथ ही लगभग सॉफ्ट भी हो जाते हैं, क्योंकि जो मैंने इनके पीसेस किए हैं वो थोड़े छोटे साइज में किए हैं। अब आलू जब हमारे फ्राई हो रहे हैं, इसी बीच में मैं 2 सूखी लाल मिर्चें मैं यहाँ पर ऐड कर दूंगी। ये जो सूखी लाल मिर्चें होती हैं ये खिचड़ी के साथ बाद में खाने पर बहुत ही क्रिस्पी सी लगती हैं, तो आप चाहें इन्हें डालें या फिर स्किप भी कर सकते हैं। जब तक हमारे आलू फ्राई हो रहे हैं तब तक हम देख लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास मूंगफली के दाने हैं जो 1 कप भर के हैं। ये दाने मैंने हल्के से सेक कर रखे हैं, हल्के से सीधा नमक पड़े हुए हैं, व्रत के ही मूंगफली दाने हैं दोस्तों। इनको मैं क्या करूंगी कि मिक्सी के जार में डालकर इनका एक पाउडर तैयार करेंगे। ये पाउडर जो है हम एकदम फाइन तैयार करेंगे, बहुत ज्यादा दरदरा नहीं, अच्छा सा फाइन पाउडर तैयार करेंगे। साथ ही कुछ मूंगफली के दाने हम बचा लेंगे खिचड़ी में गार्निशिंग के लिए, लास्ट में यूज करने के लिए। लास्ट में जो हम दाने डालते हैं वो टोटली ऑप्शनल होते हैं, पर खाने में टेस्ट बहुत अच्छा आता है उनका। तो चलिए दानों को पीस कर तैयार कर लेते हैं। इस बीच में हमारे आलू देखिए कितना बढ़िया तरीके से फ्राई हो चुके हैं। आलू को हम खूब अच्छे से करारा फ्राई करेंगे, जिससे ये खिचड़ी में बहुत बढ़िया सा स्वाद देते हैं। आप सोच रहे होंगे कि आलू तो काफी ज्यादा लाल है, पर ये हमारी खिचड़ी को बहुत ज्यादा टेस्टी बनाते हैं। ये देखिए आलू को फ्राई होने में कुल 6 से 7 मिनट लगा है और इसे मैंने मीडियम फ्लेम पर रखा है। अगर आप हाई फ्लेम पर रखते हैं तो कंटिन्यू इसे चलाते रहें। अब आलू जब अच्छे से फ्राई हो गए हैं तब हम क्या करेंगे, अपना जो sabudana है भीगा हुआ वो पूरा ऐड करेंगे। देखिए दाने कितने खिले खिले हैं दोस्तों। तो भिगाते समय ही आपको खास ध्यान रखना होगा। इसके बाद से हम डाल देंगे यहाँ पर 1 टीस्पून सेंधा नमक, साथ ही ये काली मिर्च है, काली मिर्च का पाउडर है हाफ टी स्पून, साथ ही हाफ टी स्पून ही जीरे का पाउडर है। आप भुने हुए जीरे का पाउडर भी ले सकते हैं, मैंने सिंपल जीरे का पाउडर लिया है। अब हमने जो मूंगफली के दाने पीस कर रखे हैं लगभग 1/3 कप, वो सारे मूंगफली के दाने का पाउडर हम यहाँ पर ऐड करेंगे। और दानों को पीसते समय मैंने छिलका वगैरह नहीं निकाला है, मूंगफली के छिलकों समेत ही हम इसे पीस लेंगे। अब इसे मिक्स करते हैं। आप सोच रहे होंगे मूंगफली का पाउडर, दोस्तों मूंगफली के पाउडर ये ऐसी चीज है जो हमारी खिचड़ी को एकदम खिला खिला बनाएगी। जब इसके दानों पर मूंगफली के पाउडर की कोटिंग हो जाती है तो हमारे दाने आपस में चिपकते नहीं है। ये एक सीक्रेट टिप होती है जो साबूदाने की खिचड़ी बनाने की। इस तरह से जब कोटिंग वाले दाने होते हैं मूंगफली से चिपके हुए, तो ये दाने जो है बिल्कुल भी चिपकते नहीं है, ना ही कढ़ाई में ना ही आपस में। इस तरीके से आप एक बार जरूर साबूदाने की खिचड़ी बना के ट्राई करिएगा। यहाँ पर अच्छे से हम इसको मिलाएंगे और आप देखिए हमारी कढ़ाई में भी दाने बिल्कुल नहीं चिपक रहे हैं। हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और हाँ, खिचड़ी बनाते समय आप इसी तरीके के स्पैटुला का यूज करें, जैसे हम लोग चीले वगैरह बनाते हैं वही स्पैटुला। ध्यान रखें कि गोल वाला ना यूज करें। अब अच्छे से मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, 2 मिनट के लिए इसको ढक देते हैं। 2 मिनट के बाद खिचड़ी को चेक करते हैं। दाने हमारे बिल्कुल खिले खिले हैं, बिल्कुल भी चिपके नहीं है। 2 मिनट मैंने सिर्फ इसलिए ढका जिससे कि सारी चीजें आपस में फ्लेवरफुल हो जाएं। तो देखिए जब मैं इसको चला रही हूँ तो हमारे दाने बिल्कुल अलग अलग हैं। बहुत ही बढ़िया जो है खिचड़ी बनकर तैयार हुई है। अभी इसमें कुछ चीजें हम और ऐड करेंगे जिससे इसका स्वाद इन्हेंस होगा।
अगर आप ये खिचड़ी व्रत में नहीं बना रहे हैं दोस्तों, तो आप इसमें कुछ नमक मसाले अपने अकॉर्डिंग घटा या बढ़ा सकते हैं। जैसे तड़के में भी आप राई वगैरह डाल सकते हैं। कुछ लोग करी पत्ता खाते हैं तो आप करी पत्ते का भी यूज कर सकते हैं। अब इसके बाद से हम डालेंगे आधे नींबू का रस। आधे नींबू का रस डालेंगे। यहीं पर मैं इसको निचोड़ दे रही हूँ। इसके बाद से जो है कटी हुई हरी धनिया की पत्तियां, लगभग हाफ कप धनिया की पत्तियों से बहुत अच्छा टेक्सचर आता है। इसके बाद से जो मूंगफली के दाने मैंने बचा कर रखे हैं वो हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं। तो मूंगफली के दाने आप कम या ज्यादा डाल सकते हैं, मैंने थोड़े से ज्यादा लिए थे। अब सारी चीजों को अच्छे से मिला लेते हैं और जितना ही हम इसको मिलाएंगे उस टाइम पर, अब आप यहाँ पर धनिया को डालने के बाद गैस को बंद कर दीजिए। अब हमारी खिचड़ी लगभग बनकर तैयार है। इसमें एक चीज और ऐड करनी है जो कि है हमारी फ्राई करी हुई हरी मिर्चें। वो हरी मिर्चें जो मैंने फ्राई करी थी, अब टाइम आ गया है उनको यहाँ पर ऐड करने का। तो फ्राई की हुई मिर्चों को भी डाल देते हैं और इन मिर्चों को डालने से हमारी खिचड़ी का टेस्ट तो बढ़िया होता ही है, साथ ही जब हम खिचड़ी खाते हैं और हमारी ये फ्राई करी हुई हरी मिर्चें हमारी प्लेट में आती हैं तो खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं। क्योंकि हमने यहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा मिर्चियों का उपयोग नहीं किया है तो ये हरी मिर्चें जो है खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं। इस तरह से फ्राई करके जरूर आप sabudana की खिचड़ी के साथ मिर्ची डालिए। और ये देखिए हमारी खिली खिली खिचड़ी बनकर तैयार है। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, एक एक दाना खिला हुआ है, एक एक दाना पूरी तरह से अलग अलग है। आपने क्या इस तरह की कभी sabudana khichdi खाई है? खाई है तो कमेंट करके बताइएगा, और नहीं खाई है तो रेसिपी को ट्राई करके मुझे फीडबैक जरूर दीजिएगा। तो दोस्तों आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी? शिवरात्रि का व्रत आ गया है, शिवरात्रि के व्रत में साबूदाने की खिचड़ी बनाकर खाइए, परिवार वालों को खिलाइए। फिर मिलते हैं मेरे नए रेसिपी वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, thank you.